अब अपन आते हैं weighted average profit method. Weighted average profit method. चलो मेरे प्यारे बच्चों, चलो पहले हमेशा ये याद रखना कि जब simple average profit method है तो sir why weighted average profit method. Guys जब तक आपको लॉजिक क्लियर नहीं होंगे मेथड में कभी भी मजा नहीं आएगा, आप फॉर्मूले रट के पहुंच जाओगे। इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मैंने कहा यार ये एक बच्चा है, मान लो तुम हो, तुम गए अपनी मम्मी के पास, आ रहा समझ, मम्मी के पास गए और मम्मी के पास जाके तुमने कहा mummy I have two news for you. क्या लेके गए तुम अपनी मम्मी के पास? मम्मी आपके लिए दो खबर है मेरे पास। कितनी खबर है? दो। बोले एक खुश की खबर है और एक बुरी खबर है। मम्मी ने कहा एक काम कर, तुमने कहा मम्मी कौन सी पहले सुनाऊं? तुमने कहा, मम्मी ने कहा यार तू खुश की पहले सुना, बुरी बाद में सुनाना, बहुत देर से बुरी बुरी खबर सुन रही। तो तुमने कहा मम्मी आपको याद है मैं एलकेजी में था या थी, एलकेजी में मम्मी मैं टॉप किया करता था, मैडम आपको बुला के चॉकलेट देती थी आपके एफर्ट्स के लिए। मम्मी ने कहा हाँ। मम्मी पास में आई, सर पे हाथ फेरा, अरे बेटा तू ऐसा था, बढ़िया था। अब बोले बुरी सुनाता हूँ। मम्मी ने कहा ठीक है चल सुना। बोले मम्मी एग्जाम्पल है, class 12th का रिजल्ट आया और अपनी थोड़ी सी टाएं टाएं फिश हो गई, मतलब गड़बड़ हो गई। अब मुझे एक बात बताओ, what will be the reaction of mummy? ये मम्मी सोच रही है, मतलब मम्मी तुम्हें खुशखबरी के लिए गोल्ड मेडल देगी, पॉकेट मनी बढ़ाएगी, या मम्मी चांटे पे चांटे चांटे पे चांटे रखेगी तुम्हारे? अरे यार सोचने की बात ही नहीं है। ऑप्शन नंबर 2, गाल पे हाथ छपा मिलेगा। तो यार इसका मतलब क्या है सर, ये एग्जाम्पल क्या मतलब आप ऐसे ही हमारे को लेके एग्जाम्पल बना रहे हो? यार एक बात बताओ, आपने एक खुशखबरी सुनाई कि आपने टॉप किया, आपने एक बुरी खबर सुनाई कि आपने कुछ ज्यादा खास नहीं किया, तो रिएक्शन मम्मी ने किस पे दिया? अभी वाली न्यूज पे।
क्योंकि लेटेस्ट जो होता है वो ज्यादा इंपैक्टफुल होता है। तुम कहते हैं नर्सरी में फेल हुआ था, अभी टॉप किया तो वो खुश होते, पहले टॉप करते थे, अभी गड़बड़ चल रही है तो क्या हो गया, रिएक्शन गड़बड़। तो लेटेस्ट इंपॉर्टेंट ज्यादा होता है। अब तुम ध्यान से देखना, ये जो simple average profit method है, दिमाग लगाना इसमें, दिमाग लगाना। ये simple average profit method में जब आप एवरेज निकालते हो, ये देखो ये एवरेज निकाली हमने, तो मैंने 2019 को भी उतनी इंपॉर्टेंस दी जितनी 20 को दी और जितनी 21 को दी। Can you see that? मतलब मैंने तीनों के प्रॉफिट को जोड़ा, तीनों के प्रॉफिट को डिवाइड किया 3 से, मतलब 19, 20 और 21 तीनों प्रॉफिट को बराबर इंपॉर्टेंस। अरे ऐसा तो होना ही नहीं चाहिए ना यार। लेटेस्ट कौन सा? 21। तो ज्यादा वेट किसका होना चाहिए? 21 वाले प्रॉफिट का, फिर कम 20 वाले का और सबसे कम 19 वाले का। तो भैया ये जो simple average profit में जो उसका शॉर्टकमिंग है, क्या बोला, शॉर्टकमिंग है कि सारे ईयर्स को बराबर इंपॉर्टेंस, वो यहां पे क्या है, चेंज हो जाता है। तो यार weighted average profit method है ना, वो इसी को गलती को दूर करता है, वो वेट्स एलोकेट करता है। सर कैसे? मैंने कहा एक क्वेश्चन ही दिखा देते हैं ना यार, क्वेश्चन ही दिखा देते हैं ताकि तुम्हारे मन में कोई डाउट ही ना रहे। क्वेश्चन देखो तुम, क्वेश्चन देखो बेटा, देखो इधर क्वेश्चन नंबर 16 की बात हो रही है यहाँ पे। In a partnership firm, Abhay Aditya are partners sharing profit and loss equally as per the partnership deed. Goodwill is valued at, अब अपने काम का माल आया है, 2 years purchase of the net profit. Profits in rupees for the last 3 years are 15 16, 16 17, 17 18. 3 साल का प्रॉफिट है। अब ध्यान से देखना, 2 years purchase of the net profits. अब देखो 2 इयर्स परचेज है, प्रॉफिट है लास्ट 3 इयर्स का। Calculate the amount of goodwill taking into consideration the above adjustment और यूजिंग द वेटेड। कौन सा वर्ड आ गया? सिंपल नहीं है। अरे सिर्फ लिखा हुआ रहे एवरेज प्रॉफिट मानना सिंपल, जब वेटेड लिखा हुआ रहे मतलब वेटेड, अरे नाम ही बताता है। अब देखो, अब देखो मैंने कहा यार स्टेप 1 यहाँ पे देखो कोई एडजस्टमेंट तो है नहीं, तो नॉर्मल बिजनेस प्रॉफिट तो निकालना नहीं है, तो पहला ही स्टेप हो जाएगा calculation of weighted average profit. क्या निकाला? Weighted average profit. Sir कैसे निकालेंगे? अभी रुको तो सही, शांति रखनी पड़ेगी, ऐसे थोड़ी अपने आप ही आता रहेगा। यहां लिखो प्रॉफिट, यहां लिखो ईयर। देखो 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 देखो, 15 16 16 17 17 18, 15 16 16 17 17 18। चलो मेरे प्यारे बच्चों, 150, 135, 95, 150, 135, तीसरा फिगर बोलो, तीसरा फिगर बोलो, 95। तो मैंने तीनों के तीनों फिगर लिख दिए हैं। अब मैंने क्या किया, अब यहाँ पे एलोकेट करेंगे वेट्स। क्या वेट्स? वेट क्वेश्चन में दिए हुए तो नहीं, <clears throat> दिए हुए होते तो जो दिए हुए होते वो ले लेते हैं। तो हमेशा याद रखना 3 ईयर है तो सबसे ज्यादा वेट रखो 3, और सबसे ज्यादा वेट किसको दोगे, जो सबसे लेटेस्ट ईयर है, उससे कम उससे पहले वाले, और सबसे कम जो सबसे पुराने। अब मैंने कहा यहां पे जो आएगा वो आएगा वेटेड प्रॉफिट, वेटेड प्रॉफिट्स। अब कैसे निकालते हैं वेटेड प्रॉफिट्स? अगर ये ए है और ये कॉलम का नाम बी है तो वेटेड प्रॉफिट निकलता है ए इंटू बी। तो वेटेड प्रॉफिट इज 1,50,000, इसका 2,70,000, 95 into 3 is 2,85,000। Sir calculation quick है आपकी, मैंने कहा यस। नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और 15 हो गया 285। अब इस वेटेड एवरेज को टोटल करेंगे, इसको टोटल करेंगे, ये सम ऑफ वेट्स आ गया कितना, 6। अब इधर टोटल मारो फटाफट, 150 प्लस 270 कितना हो गया, three lakh, four lakh twenty, four lakh twenty plus eighty कितना होता है, four lakh twenty plus eighty five, five plus two seven, seven five, तो ये हो गया 7,05,000। अरे इसके नो कितना हो गया, 7,05,000। Now listen to me very very carefully. अब आप देखो यहाँ पे सबसे पहले मैंने कहा आपने सबसे ज्यादा वेट एलोकेट किया जो सबसे लेटेस्ट ईयर है, उससे कम वाले को उससे कम वेट और सबसे कम वाले को सबसे कम वेट। इसका मतलब ये जो 7 लाख रुपए आपने वेटेड प्रॉफिट निकाला, इसमें जो लेटेस्ट ईयर है उसकी वेटेज ज्यादा है। अब मैंने कहा ये वेटेड एवरेज प्रॉफिट निकालते कैसे हैं, मैंने कहा उसका फॉर्मूला अभी बता देते हैं यार, बहुत ही आसान है। Weighted average profit, how to calculate weighted profits, total weighted profits, total weighted profits divided by sum of weights. क्या है मेरे प्यारे बच्चों, सम ऑफ वेट्स। तो मुझे बताओ कितना है total weighted profit, 7,05,000 divided by weight is 6। बोलो मेरे प्यारे बच्चों, सिक्स वन जा सिक्स, वन जीरो सिक्स वन जा सिक्स फोर फाइव, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, थ्री जीरो सिक्स फाइव जा थर्टी, जीरो जीरो। क्या इतना आता है? बिल्कुल आता है जी। अब आ जाओ स्टेप 2, Valuation of goodwill, वापस एक बार कनेक्ट करेंगे concept, do not do not worry यार। Valuation of goodwill आपका weighted average profit multiplied by number of purchase years, number of purchase years, तो 117500 multiplied by number of purchase year कितना लेने का है, कहीं गिवन है क्या, 2 years purchase, 2 years purchase, 2 years purchase, तो मल्टीप्लाई कर दो 2 से, तो 17 into 17 plus 17 is 34, 35, तो कैन आई से 2,35,000 is the value of goodwill. अब वापस एनालाइज करते हैं, ये तो मैंने एग्जांपल दिखाया ताकि मैं समझा सकूं। वापस आ जाओ बेटा, मैंने तुम्हें क्लियरली एक चीज इंडिकेट करी थी कि यार simple average profit method जो होता है उसमें आप सारे ईयर्स को बराबर इंपॉर्टेंस देते हो, जो कि गलत है यार। जो करंट ईयर है, जो करंट ईयर के जस्ट नजदीक है, उसकी ज्यादा प्रायोरिटी होनी चाहिए क्योंकि वो ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि रिपीट होगा, उससे पहले वाला थोड़ा कम और उससे भी पहले सबसे कम। तो सिंपल एवरेज प्रॉफिट में जो ओवरकमिंग है, जो लिमिटेशंस है, वो ओवरकम करने के लिए वेटेड एवरेज प्रॉफिट है। इसमें आप देख सकते हो हमने वेट्स एलोकेट करे, वेटेड प्रॉफिट निकाला और सबसे ज्यादा वेट किसको दिया, सबसे लेटेस्ट ईयर्स को। समझ में आ रहा है क्या? और हमने वेटेड एवरेज प्रॉफिट निकाल डाला।